फिर से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बीपीएससी से भर्ती होने वाले शिक्षकों का वेतन के बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि सभी जितने भी शिक्षक के कैंडिडेट हैं जो शिक्षक बिहार में बनना चाहते हैं, उनको ये स्थिति क्लियर नहीं थी कि यदि हम टीचर बनेंगे तो हमें कितना वेतनमान मिलेगा। ऐसे सरकार ने तो बता दिया था कि हम वेतनमान देंगे, लेकिन वे आकर्षक वेतनमान की चर्चा किए थे। इसीलिए जो है बीपीएससी से भर्ती होने वाले शिक्षकों का जो है एक नया कैडर बनाया गया जिला स्तर पर, इसलिए उनका वेतन भी जो है एक नए ढंग से जो है एक नए तरीके से जो है दिया जाएगा। क्योंकि पहले के जो शिक्षक हुआ करते थे उन्हें बयालीस सौ ग्रेड पे, छियालीस सौ ग्रेड पे और अड़तालीस सौ ग्रेड पे मिलता था, लेकिन बयालीस सौ, छियालीस सौ और अड़तालीस सौ ग्रेड पे की जो शिक्षक उम्मीद लगा कर बैठे थे उस पर सरकार जो है खरी नहीं उतरी है। सरकार ने इनके लिए जो है एक अलग तरह का जो है एक वेतनमान का संवर्ग बनाया है, जिसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, जिससे आपको स्पष्ट हो, हो जाएगा कि यदि आप वर्ग एक से पाँच तक के शिक्षक बनते हैं तो आपको कितना सैलरी मिलेगा, यदि आप सिक्स टू एट का शिक्षक बनते हैं तो कितना सैलरी मिलेगा, यदि आप नाइन टेंथ यानी माध्यमिक स्कूल के टीचर बनेंगे तो कितना आपकी सैलरी मिलेगा, यदि आप उच्च माध्यमिक इलेवेंथ और ट्वेल्थ का टीचर बनेंगे तो आपकी सैलरी कितनी होगी। इन सभी चीज़ों पर सरकार ने जो है स्थिति को स्पष्ट कर दिया है, क्लियर कर दिया है। और सबसे बड़ी बात है कि ये वैकेंसी कब आएगी, तो आपकी वैकेंसी जो है मई में विज्ञापन आ जाएगा, इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। और हाँ, यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि यहाँ बीपीएससी से होने वाली सभी परीक्षाओं की जो है तैयारी कराई जाती है, उससे संबंधित जो है खबरें आपको दी जाती है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, आज के लगभग प्राय सभी जितने भी हिंदी दैनिक पेपर हैं जो बिहार में प्रकाशित होते हैं, सभी में मुख्य पृष्ठ पर ये खबर छपी है कि बिहार में एक लाख अठहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती के प्रशासनिक पदवर्ग समिति ने जो है इसको ग्रीन सिग्नल दे दी है और बीपीएससी से भर्ती होने वाले शिक्षकों का वेतन तय हो गया है। प्रति माह आपका मिनिमम चालीस हज़ार और मैक्सिमम जो है पचास हज़ार रुपया मिलेगा। और दस दिन में सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर देख सकते हैं कि दस दिन में जो है आपका परीक्षा का पैटर्न जो है तय हो जाएगा और मई के अंत तक जो है आपकी वैकेंसी आ जाएगी। तो सबसे बड़ी बात है कि कितना आपको कक्षावार वेतन मिलेगा, शिक्षकों का वेतन जो है कितना मिलेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कक्षा एक से लेकर पाँच, यदि आप कक्षा एक से पाँच यानी प्राइमरी टीचर बनते हैं तो जो टोटल पदों की संख्या है पचासी हज़ार चार सौ सतहत्तर, सबसे अधिक पद जो है प्राइमरी टीचर के ही हैं। तो मूल वेतन आपका जो बेसिक पे होगा वो पच्चीस हज़ार होगा, बेसिक पे आपका पच्चीस हज़ार होगा। उस बेसिक पे पर आपका जो है डीए जो अभी फोर्टी टू परसेंट चल रहा है, उसके बाद एच आर ए यानी हाउस रेंट अलाउंस जो है वो आपका मिलेगा। इसके बाद आपको मेडिकल भत्ता भी मिलेगा। तो कुल जो ग्रॉस सैलरी आपकी हो जाएगी उनचालीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपये। ग्रॉस सैलरी आपकी उनचालीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपये होगी। इसमें से आपका एन पी एस हो या जो भी P P S G P F हो, उसमें आपका एक हज़ार या मतलब मान चलिए आपका मूल वेतन का दस परसेंट और फिर आपका बेसिक पे का दस परसेंट जो है कट जाएगा, यानी पंद्रह सौ रुपया मान चलिए इसमें आप माइनस कर सकते हैं। तो इससे स्पष्ट है कि यदि आप प्राइमरी टीचर बनते हैं तो लगभग आपकी सैलरी जो है चालीस हज़ार के आसपास मिलेगी। यदि आप क्लास छः से आठ तक का टीचर बनते हैं जिसकी संख्या जो है एक हज़ार सात सौ पैंतालीस है, तो आपका बेसिक पे जो है अट्ठाईस हज़ार होगा, यानी प्राइमरी टीचर का बेसिक पे पच्चीस हज़ार, उससे तीन हज़ार ज़्यादा आपका बेसिक पे होगा अट्ठाईस हज़ार, और ग्रॉस सैलरी आपकी जो बनेगी तैंतालीस हज़ार नौ सौ चालीस रुपये, यानी लगभग चौवालीस हज़ार रुपये आपको मिलेंगे। फिर यदि आप नौ से दस के शिक्षक बनते हैं जिसकी पदों की संख्या तैंतीस हज़ार एक सौ छियासी है, तो आपका मूल वेतन इकतीस हज़ार, मूल वेतन जो है आपका इकतीस हज़ार रहेगा। आपकी कुल सैलरी जो है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ इकतालीस रुपये मिलेगी। फिर यदि आप ग्यारह से बारह यानी उच्च माध्यमिक शिक्षक बनते हैं जिसकी संख्या सत्तावन हज़ार छः सौ अट्ठारह है, तो मूल वेतन जिसका बत्तीस हज़ार होगा और आपकी ग्रॉस सैलरी जो होगी पचास हज़ार पचहत्तर रुपये होगी। और इस प्रकार सरकार जो है प्रति छः माह पर डीए में बढ़ोतरी करती है, तो आपकी जो है बढ़ती जाएगी सैलरी। उसके अलावा हर वर्ष आपको एक इंक्रीमेंट लगेगा जिसका बेसिक पे में तीन परसेंट की जो है बढ़ोतरी होगी। तो ये आपका शुरुआती वेतन के बारे में दिया गया है। और सबसे बड़ी बात है कि बहाली कब आएगी और बहाली की प्रोसेस क्या होगा और उसके प्रश्नों की संख्या क्या होगी। तो आपके अगले दस दिनों के अंदर जो है परीक्षा के लिए सिलेबस और पैटर्न जो है आपके तय हो जाएंगे। जैसा कि परीक्षा में सौ अंक के प्रश्न आपके पूछे जाएंगे और ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न होंगे। और सभी जिलों से कक्षा एक से पाँच तक पचासी हज़ार दो सौ बाईस पद और कक्षा छः से आठ तक जो है आपके सत्रह सौ पैंतालीस, नौ से दस तक जो है तैंतीस हज़ार एक सौ छियासी और आपके उच्च माध्यमिक के सत्तावन हज़ार छः सौ अठारह जो है पद खाली है। और जैसा कि आप जानते हैं कि नया कैडर है, इसलिए आपका नया वेतनमान तय हुआ है। सभी शिक्षकों का जो कैडर होगा आपका जिला कैडर होगा, आपकी जिला के अंतर्गत ही आपका जो है एक ही जिला के जिस जिला में आपकी बहाली होगी उसी जिला के अंतर्गत जो है आपको ट्रांसफ़र पोस्टिंग होगा। और शिक्षकों का यह नया कैडर है, इसलिए प्रशासनिक पदवर्ग समिति से स्वीकृति मिली और वेतनमान भी तय हुआ है। सभी नियुक्त जिला स्तर के जो शिक्षक होंगे जिला लेवल के होंगे या जिला कैडर के शिक्षक होंगे और राज्य कर्मी का आपको दर्जा दिया जाएगा। सबसे बड़ी बात है कि आप राज्य कर्मी कहे जाएंगे। और सरकार पर इसके लिए कितना भार पड़ेगा, तो वाजिब है कि सरकार पर इसका जो है जितने अधिक टीचर आएंगे उसका भार पड़ेगा। और अलग-अलग संवर्ग के लिए क्या-क्या योग्यता है, सबसे बड़ी बात है कि हमें प्राइमरी टीचर बनना है तो क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, मुझे मिडिल टीचर बनना है तो क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। सबसे बड़ी बात है कि यदि आप प्राइमरी टीचर बनना चाहते हैं तो आपको प्राइमरी टीचर के लिए आपको D L Ed, C T E T या बी टी टी उत्तीर्ण करना आवश्यक है। और यदि आप ग्रेजुएशन हैं तो आप सिक्स से एट के टीचर बन सकते हैं। और उसके अलावा यदि आप हाई स्कूल और टेन प्लस टू का टीचर बनना चाहते हैं, आपको बी एड और एम एड के साथ जो है एस टी ई टी उत्तीर्ण होना अनिवार्य है और आपकी क्वालिफिकेशन जो है ग्रेजुएशन, और यदि आप एम ए हैं, मास्टर डिग्री है, तो आप टेन प्लस टू के लिए जो है अपने विषय में जा सकते हैं। तो इस प्रकार जो है आप देख सकते हैं और कि BPSC से भर्ती होने वाले शिक्षकों का वेतनमान जो है सरकार ने स्पष्ट कर दिया है। आप यहाँ विस्तार से देख सकते हैं। यहाँ पर जो वर्ग एक से पाँच के शिक्षक होंगे उनका बेसिक पे पच्चीस हज़ार होगा, उनको डीए बयालीस परसेंट जो है बयालीस परसेंट अभी के वर्तमान दर से दस हज़ार पाँच सौ होगा। एच आर ए जो है एक हज़ार मिलेगा, मेडिकल एक हज़ार मिलेगा, कुल वेतन सैंतीस हज़ार पाँच सौ होगा। ई पी एफ में कटौती अठारह सौ, तो आपका कट कर जो है आपके हैंड में जो है पैंतीस हज़ार सात सौ रुपये वेतन मिलेंगे। यदि आप वर्ग छः से आठ तक के टीचर बनते हैं तो मूल वेतन आपका अट्ठाईस हज़ार हो जाएगा, जिसका D A D N S allowance जो है बयालीस परसेंट ग्यारह हज़ार सात सौ साठ रुपया हो जाएगा। उसके बाद जो है आपका H R A house rent ग्यारह सौ बीस रुपया, हालांकि हाउस रेंट जो है आपका कहाँ पोस्टिंग होती है उसके हिसाब से जो है आपको मिलेगा कम। मेडिकल भत्ता सभी को एक हज़ार रुपये मिलेगा, कुल वेतन इकतालीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपया और ई पी एफ में जो कटौती हो जाएगी माइनस अट्ठारह सौ, टोटल आपको बाई हैंड जो है चालीस हज़ार अस्सी रुपये मिलेंगे। यदि आप वर्ग नौ से दस के शिक्षक बनते हैं तो आपका मूल वेतन जो है आपका इकतीस हज़ार रहेगा, डी ए आपका तेरह हज़ार बीस रुपया हो गया, एच आर ए बारह सौ चालीस रुपया, मेडिकल एक हज़ार, कुल वेतन जो है छियालीस हज़ार दो सौ साठ रुपया, ई पी एफ में अठारह सौ कटौती, कटौती होने के बाद जो है आपका चौवालीस हज़ार चार सौ साठ रुपये मिलेंगे। उसके बाद यदि आप वर्ग ग्यारह से बारह के शिक्षक बनते हैं तो आपके मूल वेतन जो है बत्तीस हज़ार हो जाएगा, D A forty two percent उसका तेरह हज़ार चार सौ चालीस हो जाएगा, हाउस रेंट आपका बारह सौ अस्सी हो जाएगा, मेडिकल एक हज़ार, कुल वेतन सैंतालीस हज़ार सात सौ बीस रुपया, ई पी एफ में कटौती अठारह सौ हो जाएगा। तो इस प्रकार आपका मासिक वेतन जो है पैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये आपके बाई हैंड मिलेंगे। तो ये आपका क्लियर रहा कि आपको कितनी जो है सैलरी जो है सरकार द्वारा मिलेगी।